तो आज वीकेंड था और हम लोग ऐसी बैठे हुए थे और खाने का कुछ डिसाइड कर रहे थे कि डिनर में क्या बनाए तो एक तम से आर्थी ने रेसिपी का नाम लिया और मैंने उसे बोला कि हाँ आज तो यही खाना है तो आज जो रेसिपी आर्थी बनाने वाली है लोकी के कोफते की बिर्यानी और यह बिर्यानी ऐसी है कि जब भी हमें बिर्यानी खाने की इच्छा तरती है और जब भी वेजी खाना है तो हमेशा हम लोग यही बिर्यानी बनाते है और फ्रेंड आपको बता देता हूं बहुत से लोगों को लोकी पसंद नहीं आती है पर एक और बात फ्रेंड्स मैं सच बता रहा हूं हमने लोकी कोफते की बिरियानी इससे पहले भी गर पे बनाई है इसका टेस्ट ऐसा लगेगा अगर कोई नॉन वेज लवर है तो उसको एकदम चिकन बिरियानी जैसी फील आईगी और अगर कोई वेज लवर है तो उसे एकदम मतलब हरा बरा कबाब की बनी हुई बिरियानी जैसा फील आएगा और आड़ती अविस्ट है ना रेसिपी को आप सब के सामने बताने वाली है अगर आपको ए रेसिपी अच्छी लगे तो अपने गर पे जरू ट्राय करना और मुझे कमेंट में जरूर बताईए हां का कमें करेंगी और प्लीज विवर्स अगर आपको हमारी चैनल मिस्टर और मिसिस पांचाल अच्छी लगे तो हम दोनों आपसे रिक्वेस्ट करेंगी प्लीज हमें सब्सक्राइब करें प्लीज हमें आपके मोटिवेशन की और आगे जरूरत पड़ेगी तो लेट्स नाओ सीधर रेसीपी आप लोकी के कोफे की बिर्यानी हम शुरू कर रहे हैं लोकी के कोपते की बिरियानी की रेसिपी तो फर्स प्रोसेस है मैंने ये लोकी को उसका चिलका निकल के कद्दू कस करा है उसमें मिर्ची धनिया और सारे जो मसाले होते हैं सूखे मसाले वो एड़ करने हैं अद्रग लसुन की पेस्ट एड़ करनी है और बेसन एड़ करके उसका पे मैंने राइस भी ओई करके रखा है 80% क्योंकि हम लोग बाद में मिर्यानी को दम लगाएंगे तो 20% उसमें पप जाएगा इसलिए 80% अभी मैंने राइस में सारे खड़े मसाले डाले हैं तो यह मैंने आपको जैसे बोला था मैंने बेसन और इसमें एड़ करा और यह इसको एक बात याद रखिए इसमें आप पानी बिल्कुल मट डाले क्योंकि इसमें नमक डालने के बाद अपने आपी पानी चुट गया है तो इसमें बिल्कुल भी पानी मट डाले है और यह वैसे मैंने थोड़े तले के रखिए है यह अभी हमें होड में यह थोड़े है уже कॉफते जो हैं यह बना के तेल में घरम करकर अभी यह थोड़े से निकाल के आई देखिया वह इससugu क्रिस्पी आप यह कित्ले एक दुम बोले डालिया ताकि अच्छे से पक जाए अंदर से अच्छे से पके जल भी जाते हैं और अंदर से कच्छे रह जाते हैं इसलिए मीडियम आज पर ही इसको तलने दो कोफते आप देख सकते हैं आरती ने कोफते बनानी के शुरुवात कर दी है और ये मैंने तीन मीडियम साइज प्याज ऐसे काटके रखे इसको मैं तल के बाद में ब्राउन करूंगी जो बिर्यानी के ऊपर जो ब्राउन प्याज डाले जाते हैं तो अभी उसके लिए ये प्याज भी कट चुके हैं ता कोडी मैंने ये ब्राॉं करके रखे प्यास ये देखिए कैसे लग रहे ब्राउन करके रखे और ये इसमें मैं इसमें यूज करती हू ये कटर में भी तो इसमें मैंने अच्छे से कद्दू कस करा है टमाटर मीडियम साइज होगे तो आप 3 लीजिए और छोटे होंगे तो चार लीजिए तो यह टमाटर इसमें में डाल जाएगा तो गाइस यह जो प्याज है यह उपर गार्मिश शेंग के लिए यूज किया जाएगा जो यह वाला प्याज है और यह अभी बिरियानी की ग्रेवी बना रहे हैं मैंने प्याज और यह सब इसी तेल में करें थे ठाए अभी थोड़ा सा तेल बचाता तो मुझे इसमें क्या बिरियानी में गी अच्छा लगता है तो मैंने इसमें 2 स्कून छोटा गी डाला है आपको अगर तेल पसने तो आप तेल में भी बना सकते हो और गी अच्छा जैसे यह मैं डालूंगी उसमें पूदीने के पत्ते थोड़ी सी धनिया और यह मैंने मसाले में लिए लाल मिर्च धनिया पाउडर जीरा पाउडर और बिर्यानी मसाला लिया है और नमक लिया है ठीक है नमक हमने पकोड़े में भी डाला था राइस में थोड़ा सा नमक ड पीज़ influencers बैंने-जौन नायोसी 59ग विलान तो 2-5 डौन चम आखासीWhat एक टॉसे डाले जोसें आपको सानी आपको और जोसे अपर दालें। मेंने टौनता डालें आझनीद इस मासाले दालें। तो आपको पता चल जाएगा कि अच्छे से पक चुका है। यह अभी हमारी ग्रेवी पूरी तरह से भून चुकी है। 10-15 मिनिट तक आप इसको अच्छे से भून दिये। जितना अच्छा भून दोगी उतना अच्छा ग्रेवी का टेस्ट आएगा। और यह ग्रेवी देखिए आप कितनी अम्मी लग रही है। अभी आप इसमें यह सारे जो कोफते मैंने बनाएं यह इसमें मैं डाल भी हूँ। और यह कोफते को अच्छे से मीक्स करे ग्रेवी के साथ। अब अगर आपके घर में धाई पड़ा है तो आप 2 चमज धाई भी डाल सकते हो इसमें। मेरे यह पे तो पड़ा नहीं है घर पे अभी। तो मैंने नहीं डाला है। आपको च़ह यह तो डाल सकते हो अच्छा लगेगा। अब यह कोफते में अच्छे से बुंदूगी और इसमें थोड़ा सा पानी डालूगी ग्रेवी के लिए। तो यह मैंने कोफते थोड़ी देर ग्रेवी में भूनने के बाद इसमें आप गरम पानी डालिए। गरम करके पानी। इतना सा पानी डालिए आप और अच्छे से ग्रेवी और इसको मिक्स करिए। इससे क्या जो ग्रेवी थी मतलब बहुत गाड़ी थी तो अभी इसकी कंसिस्टनसी अच्छी हो जाएगी। अब थोड़ी देर इसको पानी में पानी डालने के बाद इसको थोड़ी देर कोफते को रहने दीजिए। पर आगे की स्टेप में बताते है। इसकी और आधी ग्रेवी मैंने निकाल के रखी है। यह बेसिकली आपको व्यूवर्स बता देते हैं यह बिरियानी का दम कैसे मारा जाता है वो बता जा रहा है। पहले एक लेयर कोफते की जो ग्रेवी बनाई थी उसके उपर थोड़े से चावल जो 80% आरती ने बता है ताब पग गए है। उनको डाला जा रहा है देखिया। व्यूवर्स में आपको यह भी कहना चाहता हूँ जो आरती ने मुझे बता है कि कभी-कभार हो सकता है कि एक लेयर चावल की उस ग्रेवी के उपर बिच्छा दिये है। अब आप देखें जो बचा हुआ और ग्रेवी है कोफते का वह अब इसके उपर एक और लेयर डाली जा रही है चावल के उपर। यह अच्छे से आप देखें इसको लेयर बाइलेयर बीट विरिया नी का जो आपको टेस्ट आएगा उसमें यह लेयर बाइलेयर आप कैसे इसको अरिच करते हैं उस पर अब इसके उपर आप देखिए आरती थोड़ा सा धनिया धनिया जो गार्निश्ट की प्याज है उसको डाला जा रहा है देखें आप अब इस लेयर के उपर बच्चे हुई चावल फिट से डाले जाएंगे यह सारे चावल अच्छे से आपको चारों तरफ डालने हैं पुरा घबर कर दे रहा है जब यह चावल के उपर बच्चा हुआ सारा धनिया पुदिना और ब्राउनिश्ट प्याज अब डाला जाएगा तो आप देख सकते हैं व्यूवर्स की कित्ते अच्छे से इसको लेयर बाई लेयर डाल दिया गया है और यह जो कड़ाई है यह पूरी एक्टम टॉप तक अब फिल हो चुकी है इसी लेयर के उपर आप चाहे तो कोल का भी स्मुक दे सकते हैं तकन रखके पर हम सिंप्ली इसके उपर तकन रखेंगे इस तरह से यह आप तवा लीजे आपके घर का कोई भी मैं तो ऐसे स्टाइल से बनाती हूँ यह तवे के उपर मैं इस कड़ाई को रखूंगी ढखके 15-20 मिनिट के लिए दम दीजिया अच्छे से पकेंगे और अच्छे से पूरा स्वाद अंदर बिर्यानी में लगेगा अच्छा तो आर्दी आप यह कि रहे कि अब यह तवा हम मतलब इसको दूसरे गेस पर रखके तवे को अब यहां पर गरम करेंगे और यह पूरा का अब इस पर रखा जा रहा है तवे पर रखने से क्या होता है कि आपने जो 15-20 मिनिट तक इस को आप गरम कर रहे हैं इसमें क्या होगा कि आपका चावल पूरी तरह के से पक जाएगा और साथ ही साथ जो सारे फ्लेवर्स जो कोफते के हैं वो भी सारा चावल में मिल तो व्यूवर्स देखिए यह बिर्यानी बन चुकी है पूरी तरह से और मैं बता सकता हूँ इसकी खुश्बू इत्ती अच्छे रहे आपको अभी लग रहा होगा कि आरे यह क्या है चावल और इसे प्लेट में निकाल रहे हैं और आप अगर यह देखेंगे इसके अंदर यह देखें आप प्लेट में पूरी तरह से चावल और मसाले का बिल्कुल पर्फेक्ट देखें यह प्लेट में विर्यानी हमारी ग्रेवी के साथ इसमें आप देखेंगे कोफते के पीस भी आपको दिख रहे होंगे तो आपको कैसा लगाई ब्लोग आप जरूर कमेंड करके मुझे बताइए और अगर आपने रेसिपी ट्राइग करी तो जरूर मुझे बताइए आपको कैसी लगी रेसिपी तो फ्रेंट्स यह बिर्यानी हमारी रेडि है और अब हम इसे खाके टेस्ट करते हैं और मैं आप को सच बता रहा हूं हमने इससे पहले भी खा रहा कि यह बिरियानी बहुत अच्छी है आप अपने गर पे जरूर बनाए और इस वीडियो को अगर आपको यह रेसिपी बनाने के बाद अच्छी लगे तो हमारी चैनल को सब्सक्राइब करना लाइक करना हमारे इस रेसिपी को तो चलो आरती हम हमारा टेस्टिंग करते हैं